नमस्कार दोस्तों, नमः शिवाय। jeevan jyoti चैनल में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में आज मैं बात करूंगी nitya puja kaise kare. नियमित रूप से हम प्रतिदिन अपने घर में pooja path करते हैं। इसकी बहुत ही सरल विधि, आसान विधि, कोई तामझाम नहीं, कोई आडंबर नहीं। आपको कम से कम समय है तब भी आप nitya puja कर सकती हैं। शुरू से लेकर अंत तक मैं बताऊंगी, जितना भी कम से कम समय है तब भी आप यह पूजा नित्य प्रति कर सकती हैं। तो मेरे चैनल पे यदि आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में नमः शिवाय ज़रूर लिखिएगा। दोस्तों, यह तो आवश्यक ही है कि हमारे घर में प्रतिदिन पूजा होनी ही चाहिए। सबसे पहले प्रातःकाल और शाम को भी धूप दीप और प्रातःकाल भी हमारे घर में pooja path अवश्य होनी चाहिए, चाहे थोड़ी देर के लिए ही हो, लेकिन होना चाहिए। तो आइए मैं बताती हूँ कि सुबह का जो समय होता है वो बहुत ही व्यस्तता वाला समय होता है। सभी के घरों में कार्य पे सभी लोग जाते हैं, बच्चे स्कूल जाते हैं, तो माताओं बहनों को ज़्यादा समय नहीं होता है कि बैठकर वो बहुत अधिक देर तक पूजा करें। तो कम समय में जल्दी जल्दी कैसे पूजा करें, संपूर्ण पूजा का लाभ कैसे प्राप्त करें, आइए इस वीडियो में जानते हैं। आप सबसे पहले स्नान कर लें। घर में साफ सफाई करने के बाद आप स्नान कर लें। स्नान करने के बाद माताएं बहनें अपनी मांग में सिंदूर जरूर लगा लें। पूरा श्रृंगार करने का तो समय नहीं होता है सुबह, यह मैं भी जानती हूँ। अपने मांग में सिंदूर जरूर लगा लें। उसके बाद पूजा स्थल पे बैठ जाएं। अपने आप को जल छिड़क कर पवित्र कर लें, गायत्री मंत्र बोलकर पवित्र कर लें। अब बात आती है भगवान जी को स्नान कराने की। जितनी भी सभी देवी देवताओं की तस्वीर है या मूर्ति है, तो प्रतिदिन यदि आप धातु की मूर्ति रखे हैं तो प्रतिदिन स्नान कराने का समय नहीं आपके पास मिल पा रहा है, तो आपको सांकेतिक स्नान कराना है। कैसे कराना है? सबसे पहले आप एक पात्र में जल रखेंगी। जल हमेशा पूजा करने से पहले कलश में एक जल जरूर रखा जाता है और एक दीप जलाया जाता है। सबसे पहले दीपक आप प्रज्वलित कर लेंगी, फिर आप उस जल से एक आचमनी हो, आचमनी आपके पास नहीं हो तो कोई पुष्प ही हो, तो पुष्प से ही आप सभी देवी देवताओं के ऊपर जल छिड़क कर गायत्री मंत्र बोलकर या फिर ओम ब्रह्मा मुरारी त्रिपुरांतकारी भानु शशि भूमि सूतो बुधश्च गुरुश्च शुक्रः शनि राहु केतवे सर्वे ग्रहा शांति करा भवन्तु, इस प्रकार भी बोल के, या नहीं कुछ बोल सकती हैं तो प्रणाम करके वंदना करके आप सभी देवी देवताओं के ऊपर जल छिड़क दें। यह सांकेतिक स्नान हो गया। फिर आप चंदन लगाएंगी। अष्टगंध चंदन यदि आप ले लेती हैं तो आपको लाल या पीला सफ़ेद अलग-अलग से चंदन अर्पित करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो आप अष्टगंध चंदन ले लें। बस यही ध्यान रखने वाली बात है कि चंदन को डायरेक्ट उस डिब्बे से, जिस डिब्बे में वो चंदन है, उससे डायरेक्ट आप भगवान जी को ना अर्पित करें। किसी पात्र में, किसी कटोरी में आप निकाल लें। उसके बाद सभी देवी देवताओं को चंदन अर्पित कर दें। बहुत ज़्यादा समय इसमें नहीं लगने वाला है।
आपके पास पुष्प है तो आप सभी देवी देवताओं को पुष्प अर्पित कर दें, धूप दीप धूप जला दें, अगरबत्ती है तो अगरबत्ती जलाएं। अगरबत्ती वैसे मना किया जाता है शास्त्रों में, बांस जलाना अशुभ माना जाता है। यदि आपके पास धूप बत्ती है तो आप धूप बत्ती का प्रयोग करें, नहीं तो अगरबत्ती भी जला सकती हैं, लेकिन धूप बत्ती सबसे ज़्यादा उचित होता है जलाना। आप धूप बत्ती जला दें, उसके बाद सभी देवी देवताओं को प्रणाम कर लें, उनकी वंदना कर लें। श्लोक यदि यदि आप बोलना चाहती हैं तो यह सब करते करते ही आप श्लोक भी बोल सकती हैं। उसके बाद आपको भोग प्रसाद अर्पित करना है। आपके घर में जो भी है, आपके पास फल है, कोई मीठी वस्तु है, कोई सूखा फल है, जैसे सूखे सूखे मेवे हैं, काजू किशमिश कुछ भी है, आप प्रेम से भगवान जी को अर्पित कर लें। अब आप यह प्रश्न अगर आपके मन में आता है कि किस भगवान जी को भोग लगाएं, तो इसमें कोई आपत्ति नहीं है। आप एक ही बार एक ही पात्र में रख के सभी भगवान जी के समक्ष उसको दिखाकर आप नैवेद्यम समर्पयामि करके भोग लगा सकती हैं। और दूसरा भी तरीका मैं बताती हूँ, यदि आपकी इच्छा है तो आप प्रतिदिन दिन के हिसाब से भी भोग लगा सकती हैं। जैसे सोमवार को शिव जी को, मंगलवार को हनुमान जी को, बुधवार को गणेश भगवान जी को, बृहस्पतिवार को श्री हरि विष्णु भगवान जी को, शुक्रवार को माँ लक्ष्मी जी को, माँ भगवती को, शनिवार को हनुमान जी को, इस तरह से भी आप भोग लगा सकती हैं। नहीं तो आप सभी देवी देवताओं को एक साथ भी भोग समर्पित कर सकती हैं। नैवेद्यम समर्पयामि करके आपने भोग लगा दिया। अब बात आती है आरती करने की। तो आरती के लिए यदि माताएं बहनें कहेंगी कि बहुत ज़्यादा समय नहीं है कि पूरी आरती गाकर हम आरती कर सकें, तो कोई बात नहीं, आप आरती कपूर से करें, ये सबसे उत्तम होता है। आरती जला लें, उसके बाद आप कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि, या फिर तुमेव माता च पिता तुमेव तुमेव बंधुश्च सखा तुमेव त्वमेव विद्या द्रविणम त्वमेव त्वमेव सर्वम मम देव देव, इस प्रकार से भी श्लोक बोल के आप आरती कर सकती हैं। ऐसी कोई बात नहीं है कि पूरी आरती गाकर ही आप आरती करें। तो ये आपकी आरती भी हो गई बहुत थोड़े समय में और आपकी पूरी पूजा भी संपन्न हो गई। उसके बाद आपको क्षमा प्रार्थना करना है। आरती को आप रखें, वहाँ पे थोड़ा सा जल गिराएं, प्रणाम करें, फिर भगवान जी से क्षमा प्रार्थना करें अपनी सभी त्रुटियों के लिए और उनसे वंदना करें अपने परिवार के कल्याण के लिए, अपने कल्याण के लिए, सौभाग्य के लिए, सुख के लिए, आयु के लिए, सभी प्रकार से कल्याण के लिए उनके उनसे कामना करें, क्षमा मांगें। फिर आसन के पास ही थोड़ा सा जल गिराकर उसे अपने नेत्रों में लगा लें। उसके बाद आप वहाँ से उठ सकती हैं। कोई बहुत ज़्यादा समय लगने वाला नहीं है। यह आप अपने प्रतिदिन की रूटीन में नियमित रूप से इसे शामिल करें और आपकी रोज़ की पूजा आप इसी तरह से संपन्न करें। जानकारी अच्छी लगी हो, उपयोगी लगी हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट में नमः शिवाय ज़रूर लिखिएगा। धन्यवाद दोस्तों, नमः शिवाय।